नीरच चोपडा ने वल्ड चेंपियंशिप में रचा इतिहास पाकिस्तान की अर्षर नदीम ने डॉफ पाइफ में बनाई अपनी जिखा पाकिस्तान की नदीम के साथ दोस्ते पर क्या बोले गोल्डन बॉय नीरच चोपडा अमेरिका में आए जित हुए बॉल्ड एतिलिटिक्स चेंपियंशिप में भारत के नीरच चोपडा ने इतिहास रच दिया नीरत चोपड़ा ने इस Championship में Silver Medal जीता साथ ही भारत के लिए इस Championship में Overall दूसरा साथ ही पहला Silver Medal जीतने का record बनाया इसी के साथ नीरत चोपड़ा World Championship में Medal जीतने वाले पहले भारत के पुरुष खिलाडी बने आपको बता दें कि Javelin Throw में Gold Medal Grenada के Anderson Peters ने जीता था इसके अलावा आपको बता दें कि नीरत चोपड़ा ने अपने शांदार फॉर्म को जारी रखा और World Championship में शांदार फॉर्म के साथ 88.111 मिटर का थ्रो किया और साथ 30 Silver Medal अपने नाम किया इसके अलावा नीरत चोपड़ा अब Commonwealth Games में भारत के लिए Medal जीतने पर नजरे बना रहे हैं आपको बता दें कि World Championship के Final मुकाबले में नीरत चोपड़ा का दूसरा स्थान रहा तो वहीं पडोसी देश पाकिस्तान के Javelin Thrower अरशद नदीम का पांचवा स्थान रहा आपको बता दें कि अरशद नदीम ने भी Final में अपनी जिर्गाए बनाई साथ ही ये जानकारी देते जे लिए कि Tokyo Olympic में भारत के लिए नीरत चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता था तो वहीं अरशद नदीम उस वक्त भी Final में अपनी जिर्गाए बनाने में कामियाब रहे इसके लावा World Championship में अरशद नदीम ने 86.1-6 मिटर का फ्रो किया और Final में पांचवा स्थान हासिल किया इसके लावा आपको बता दें कि वह World Championship में क्वालिफाई करने वाले पाकिस्तान के पहले एफलेट किलाड़ी बनें वहीं बात करेंगर नीरत चोपड़ा और अरशद नदीम की तो उनकी दोस्ती घहरी है नीरत चोपड़ा ने अरशद नदीम के बारे में मैडल जीतने के बाद बातचीत की उन्होंने अरशद नदीम पर सवाल पूछे जाने पर कहा कि मैं इवन के दुरान नदीम से बिलको भी मुलाकात नहीं कर पाया लेकिन Final खत्म होने के साथ नीरत चोपड़ा ने कहा कि उन्होंने 86 मिटर से जादा का रोग किया जो कि अपने आप में शानदार प्रतरशण है साथी नीरत चोपड़ा ने कहा कि वह चोट के बाद Final में जहर बनाने में कामयाब रहे थे जो कि अपने आप में खास है और इतनी बूर भाला फेक कर प्रिटेन में में मेरा इलाज चल रहा है और मुझे उमीद है कि मैं अच्छा प्रश्शन करूँगा आगको बता दें कि नीरच चोपड़ा और अर्शर नदीम की दोस्ती अच्छी है दोनों खासे अच्छे दोस्त हैं साथ ही नदीम नीरच चोपड़ा को अपना आईडियन मानते हैं पिछले साल टोक्यो अलम्पिक के फाइनल के दोरान नीरच चोपड़ा का भाला अर्शर नदीम के पास ही मिला था इसके बाद शोशल मीडिया पर लोगों ने पाकिस्तान के नदीम पर चोरी कारोफ लगाया था जिसके जवाब ने नीरच चोपड़ा ने कहा था और कहा था कि वह मेरे आइडियल है बराल क्या कुछ आप कहना चाहते हैं पाकिस्तान की अर्शर नदीम और साथी गोल्डन बोई निरच चोपड़ा के बारे में उनकी दोस्ती के बारे में कमंट करके जरू बढाएं इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और स्पोर्स की तमाम अब देखे लिए देखते रहें पने दिया नमस्कार